नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है मेरे चैनल में। आज मैं लेकर आई हूँ दाल चावल की इडली बनाने की रेसिपी। दोस्तों, इडली बनाने में बहुत बातों का ध्यान रखना होता है ताकि इडली फूले फूले और स्पंजी बन करके तैयार हो। साथ में सर्दियों में हम ऐसा क्या करें कि इडली की बैटर का फर्मेंटेशन अच्छा हो। तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, अगर पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। दाल चावल की इडली बनाने के लिए दोस्तों, दाल और चावल की रेशियो का परफेक्ट होना बहुत ही ज़रूरी है। मेजरमेंट के लिए मैंने एक गिलास सेट किया है, इसी से एक गिलास धुली उड़द की दाल लेंगे। अगर आपके पास साबुत धुली उड़द हो, आप उसे भी ले सकते हैं। आप गिलास की जगह मेजरमेंट के लिए कटोरी भी ले सकते हैं। इसी गिलास से हम दो गिलास चावल लेंगे। मार्केट में इडली राइस आसानी से मिल जाती है। ये चावल अनपॉलिश होती है, जिसे हम अरवा चावल कहते हैं। अब हम चावल और दाल को अच्छी तरह से धोएंगे जब तक दाल और चावल सफ़ेद नहीं हो जाता। मैंने चावल और दाल को अच्छी तरह से धो लिया है। आप देख सकते हैं चावल बिल्कुल ही सफ़ेद हो चुका है। उड़द दाल को मैंने पाँच छः बार मसल मसल के अच्छी तरह से धो लिया है। अब हम दाल और चावल में पानी डालकर सात से आठ घंटे या ओवरनाइट इसको फूलने के लिए छोड़ देंगे। अब हम लेंगे वन टीस्पून मेथी दाना, इसे भी हम फूलने के लिए रखेंगे। मेथी दाने से इडली का टेस्ट तो बढ़ता ही है, साथ में इडली के बैटर का फर्मेंटेशन का समय भी कम हो जाता है, खासकर सर्दियों में। अब हम इन सभी को ढककर सात से आठ घंटे के लिए फूलने के लिए छोड़ देंगे। अगर आपको सुबह नाश्ते में इडली डोसा बनाने हो तो रात के नौ दस बजे पेस्ट बनाकर फर्मेंटेशन के लिए रख दें। आप देख सकते हैं मेथी अच्छी तरह से फूल चुकी है। दाल और चावल भी अच्छी तरह से फूल चुके हैं। जब भी आपको इडली बनानी हो, दाल और चावल को अलग-अलग फुलाएं। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम उड़द दाल और मेथी दाने को पीस लेते हैं थोड़े पानी के साथ। ज़रूरत पड़ने पर और पानी डालकर पीस लेंगे। आप देख सकते हैं पेस्ट किस तरह बना हुआ है, ज़्यादा स्मूदी नहीं है। पेस्ट को एक बड़े पतीले में निकाल लेते हैं। अब हम इसी जार में चावल को भी पीस लेंगे।
चावल को हम दो बैच में पीसेंगे। चावल पीसते समय एक बार ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, थोड़े थोड़े पानी डालकर चावल का पेस्ट बना लेंगे। आप देख सकते हैं पूरी पेस्ट बनी नहीं है, थोड़ी दरदरी सी पेस्ट बनी है। इसमें चावल के कण नज़र आ रहे थे। इसी तरह चावल का दूसरा भी बैच पीस करके तैयार कर लेंगे। मिक्सी जार में अभी भी पेस्ट लगा हुआ है। अब हम उसमें थोड़ा सा पानी डालकर उस पेस्ट का भी हम यूज़ कर लेंगे। इन सभी को अच्छी तरह से मिलाएंगे और एक ही डायरेक्शन में चलाते हुए बैटर को फेंटेंगे ताकि इसमें एयर जनरेट हो। इतनी ही कंसिस्टेंसी का बैटर आप तैयार करें। इसको अब हम ओवरनाइट फर्मेंटेशन के लिए रख देंगे। बैटर को रखे हुए आठ से नौ घंटे हो चुके हैं। बैटर फर्मेंट हो चुका है। अब हम बैटर में डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। बैटर में हम नमक मिलाएंगे, ज़्यादा फेंटेंगे नहीं। ज़्यादा फेंटने से बैटर का एयर बबल्स ख़त्म हो जाएगा और इडली स्पॉन्जी नहीं बनेगी। हमारा बैटर बनकर के तैयार है। अब हम इडली बनाने की ओर चलते हैं। इडली प्लेट को अब हम थोड़े-थोड़े तेल डालकर ग्रीस कर लेंगे। ज़्यादा तेल की ज़रूरत नहीं है। अगर आपका इडली का बैटर सही बना है तो इस प्लेट में चिपकेंगे नहीं, आराम से निकल जाएंगे। सभी प्लेट को मैंने अच्छी तरह से ग्रीस कर लिया है। अब हम इडली प्लेट के मोल्ड में बैटर को डालेंगे। मोल्ड में बैटर आप अपने अनुसार डालिए। अगर आपको छोटी इडली चाहिए तो थोड़ी बैटर डालिए। एक बार फिर आप बैटर की कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। बैटर मोल्ड में डालने के बाद थोड़ी सी जगह छोड़ दें। यहाँ पर ना बैटर ज़्यादा गाढ़ा है ना पतला, एकदम परफेक्ट है। सारे प्लेट्स में इडली का बैटर डाल चुके हैं। चलते हैं गैस की ओर। इडली स्टीमर में पानी गर्म हो चुका है। यहीं पर डाल देंगे स्लाइस किए हुए नींबू के टुकड़े। नींबू डालने से पानी वाली जगह काली नहीं होगी। अब इडली वाली प्लेट स्टीमर में सावधानीपूर्वक डालेंगे क्योंकि बर्तन काफ़ी गर्म है। सारे प्लेट्स इडली स्टीमर में डालने के बाद गैस के फ्लेम को मीडियम लो रखेंगे और इडली को ढककर 10 से 12 मिनट तक पकाएंगे। कभी-कभी इडली पकने में 10 से 15 मिनट का भी समय लग जाता है। इडली को पकते हुए 10-15 मिनट हो चुके हैं। इडली बन करके तैयार है। एक बार हम चाकू से चेक कर लेते हैं। चाकू इडली से साफ़ सुथरी निकली है, इसका मतलब इडली अच्छी तरह से पक चुकी है।
इडली वाले प्लेट को दो से तीन मिनट तक ठंडा करेंगे, उसके बाद ही डिमोल्ड करेंगे। आप देख सकते हैं बिना चाकू और बिना चम्मच के हाथों से ही इडली आसानी से निकल रहे हैं। मोल्ड भी काफ़ी साफ़ सुथरा है। आप देख सकते हैं इडली कितना स्पंजी बना है। इसी तरह बाकी के इडली को हम डिमोल्ड कर लेते हैं। दाल और चावल को अच्छी तरह से धोने के कारण इडलियाँ बिल्कुल सफ़ेद बनी हैं। दोस्तों, इडली बहुत ही स्पंजी बनी है। एक इडली को तोड़कर दिखाते हैं, अंदर से कितनी जालीदार और फ्लॉपी है। इडली को आज हम सांभर और मूंगफली की चटनी के साथ सर्व किए हैं। सांभर और चटनी की रेसिपी मेरे चैनल पर डाला हुआ है, वहां जाकर आप देख सकते हैं। इडली सांभर और चटनी के बिना अधूरा है। इस रेसिपी को एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अगर ये इडली की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा। Thank you.